मेरे इस चैनल पर आने वाले सभी श्रोताओं को, दर्शकों को मेरा सादर सप्रेम नमस्कार। कल के एपिसोड में कैलकाटा में नेताजी ने जो आंदोलन चलाया, उसके कारण से उनको गिरफ्तार कर लिया गया। अब नेताजी तो चाह रहे थे कि वो जेल में ना जाए, क्योंकि उनको विश्व युद्ध आरंभ हो चुका था। वो सारे विश्व में जाकर के भारतीय जो ताकत थी, शक्ति थी क्रांतिकारियों की, देशभक्तों की, और भी कुछ उसके दिमाग में, क्योंकि वो पहले विदेशों में कई बार जा चुके थे, कई कुछ दिमाग में चल रहा था। चलिए, गिरफ्तारी हो गई। उन्नीस उनतीस नवंबर 1940 को, उनतीस नवंबर 1940 को हाँ, सुभाष ने जेल में ही आमरण अनशन आरंभ कर दिया और घोषणा कर दी, यदि मुझे जेल से मुक्त नहीं किया गया तो मैं अपने जीवन का अंत कर लूंगा। एक सप्ताह के उपवास में रहते हुए इतनी कमजोरी हो गई थी कि वे ठीक से बैठ भी नहीं सकते थे। इसलिए लेटे लेटे ही तकिए के सहारे लाहौर से उन्होंने गृह मंत्री को पत्र लिखा। सुभाष के इस पत्र ने आ, सरकार को और सबको हिला के रख दिया। वो पत्र क्या था, वो इंग्लिश में एज इट इज मैं आपके सामने रख रहा हूं, जो उन्होंने लिखा जैसा लिखा। सुभाष जी लिखते हैं, there is no other alternative for me but to register a moral protest against the unjust act of this indefinite detention and as a proof of that protest to take a voluntary fast unto death. हाँ, Uh, I am going to hold, hold and uh, in jail by brute force. I say in reply, re, replay, I say in replay, release me or I shall refuse to live. And it is for me to decide whether I choose to live or die. The individual must die so that the nation may live. Today I must die so that nation may live, may win freedom and glory. अब ये लिखा हुआ उनका पत्र ब्रिटिश सरकार के हाथ में आ गया। सरकार को हिला के रख दिया। सरकार डर गई। सरकार के दिमाग में एक आतंक सा बैठ गया, चूँकि सुभाष अपनी यश और कीर्ति की बुलंदियों को छू रहा था उस समय। उनके मन में क्या डर आया कि भाई यदि सुभाष ने आत्म बलिदान कर दिया, पत्र के अंदर वो यही तो बोल रहे थे ना कि मेरे पास और कोई कोई तरीका ही नहीं है कि मैं आत्म बलिदान कर दूँ, ये मेरा अधिकार है कि मैं फिर इन हालात में मैं जीऊं या मरूं, पर मेरे मरने से भी अगर मेरा, मेरी कौम, मेरा देश जिंदा रह सकता है तो मैं उसको प्रेफर करूँगा, क्योंकि मुझे जीने का कोई कारण नहीं नजर आ रहा जो मेरे साथ किया जा रहा है जेल के अंदर। तो सुभाष ने अगर आत्म बलिदान कर लिया तो विप्लव का भय था, क्रांति का भय था ब्रिटिश सरकार के अंदर। देश के कोने कोने में सुभाष का नाम बोल रहा था, धूम मचा रहा था। इसलिए मजबूरी में सुभाष को रिहा कर दिया गया, लेकिन उन्हें सख्त पहरे में घर में ही नजरबंद करके रखा गया। सुभाष को विश्वास हो गया कि अब सरकार उन्हें यहाँ भारत में कुछ नहीं करने देगी, इसलिए उन्हें आ, वेश, इसलिए आ, उन्हें वेश बदलकर देश छोड़कर भागने की उन्होंने योजना बना ली। 17 जनवरी 1941 को मौलवी का वेश में बीमा एजेंट बनकर के नकली मौलवी का वेश धारण कर गुप्तचरों के जाल को भेदते हुए घर से चुपचाप निकल गए। जगह जगह अपना नाम और वेश बदलते हुए वे 28 मार्च 1941 को बर्लिन, जर्मनी पहुँच गए। लंबी यात्रा है, मैं विस्तार से नहीं बता पा रहा, बहुत लंबी यात्रा है, बीच में क्या क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ। जर्मनी पहुँच गए और किस तरीके से वो घर से निकले थे वो भी एक बड़ी रोचक कहानी है, पर आपने कहीं ना कहीं और मेरे पहले वाले एपिसोड्स के अंदर भी मैंने उसको विस्तार से दिया हुआ है। अब यहाँ पर जब जर्मनी पहुँच गए तो हिटलर ने, जर्मनी के हिटलर ने सुभाष को आजाद हिंद का नेता कहकर इनका स्वागत किया। इसके बाद से सुभाष नेताजी के नाम से विख्यात हो गए। जर्मनी में सुभाष को जर्मनी में जो भारतीय सैनिक जर्मनी ने जो कैद किए थे, उन भारतीय सैनिकों में राष्ट्रभक्ति की भावना जागृत कर 26 दिसंबर 1941 को उन सैनिकों का एक इंडियन लीजन सैनिक संगठन तैयार कर लिया, जो बाद में, या ये कहना चाहिए कि जो कार्य Netaji Subash Chandra Bose भारत में चाह कर भी रहकर भी कर नहीं पाए थे, विदेश जाकर उन्होंने ये काम आसानी से कर लिया। इधर ब्रिटिश सरकार ने सुभाष के हवाई दुर्घटना में दुर्घटना में मारे जाने की झूठी खबर फैला दी। वो जो लास्ट वाली बात है ये वो नहीं है, पहले ही अब उनको लगा कि सुभाष ने विदेशों के अंदर हलचल मचा दी है, यहाँ भी युवा सुभाष के पीछे है, भारत का प्रत्येक नागरिक और किसी नेता को नहीं सुन रहा, केवल सुभाष को सुन रहा है। ये जिनको कहा जाता है कि आजादी इन्होंने लेके दी, इनको कोई सुन ही नहीं रहा था सुभाष के आके आने के बाद। सुभाष के ओजस्वी भाषण, उनकी रीति नीति, उनकी शिक्षा, उनका प्रस्तुतिकरण और उनके घोष, उनके नारे, उनकी सारे विश्व को अपनी योग्यता और क्षमता से परिचय कर परिचय कराने की कला, ये सब देख करके और आ, भारतीय सैनिकों की वहाँ पर जिस प्रकार से उन्होंने वो किया और उनको पता चल गया तो इन्होंने फिर क्या किया कि उनकी एक झूठी खबर कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस तो हवाई दुर्घटना में मारे गए हैं। जबकि सुभाष ने 25 मार्च 1943 को जब ये शंका चल पड़ी, सब तरफ़ न्यूज़ फैल गई तो 25 मार्च 1942 के दिन भारतीयों की शंका के निवारण करते हुए आज़ाद हिंद रेडियो बर्लिन से घोषणा की, मैं सुभाष चंद्र बोस बोल रहा हूँ, मैं अभी जीवित हूँ और आज़ाद हिंद रेडियो बर्लिन से आपसे बात कर रहा हूँ। इस प्रसारण को सुनकर सारे भारत में प्रसन्नता की लहर दौड़ गई। नेताजी की दूरदृष्टि भविष्य की घटनाओं को पहले से ही अपने दृष्टि पटल पर प्रत्यक्ष दिख पड़ती थी और अब भी कुछ वो दिख रही थी। वो क्या? उन्हें पहले ही आभास हो गया। क्या आभास हो गया कि इस युद्ध में जर्मनी की हार होने वाली है। सिंगापुर पर जापान का अधिकार हो चुका था। सुभाष ने सोचा कि सिंगापुर से भारत पर आक्रमण करना आसान होगा, इसलिए उन्होंने भारत की सीमा के निकट जापान जापान से सिंगापुर सिंगापुर से भारत, सिंगापुर पर कब्जा भी हो गया, लेकिन जापान का हुआ है ना तो पहले वो जापान चले गए, जापान पहुँच गए। जापान द्वारा गिरफ़्तार भारतीय सैनिकों में भारत के प्रति राष्ट्र भावना जागृत करते हुए कैप्टन मोहन सिंह के नेतृत्व में आज़ाद हिंद फौज तैयार कर ली गई। सुभाष ने 21 अक्टूबर 1943 को जापान की सहायता से सिंगापुर के कैथे सिनेमा गृह में विशाल जनसभा के सामने अस्थाई आज़ाद हिंद सरकार की घोषणा कर दी।
जापान, मंचूरिया, थाईलैंड, चीन, इंडोनेशिया, जावा, सुमात्रा, बोर्नियो और फिलीपींस, इन नौ देशों ने इसे मान्यता प्रदान कर दी। तीन देशों ने बाद में भी की थी, टोटल बारह देश थे, पर नौ देशों ने तो उसी समय अंडमान और निकोबार के दो द्वीप भी इनके हवाले कर दिए गए। दिनांक 24 अक्टूबर 1943 को 1943 को रात्रि के बारह बजकर पाँच मिनट पर आजाद हिंद सरकार, आजाद हिंद सरकार की ठीक तरह से घोषणा हो गई और वहां से अमेरिका और इंग्लैंड के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। अमेरिका और इंग्लैंड के विरुद्ध Netaji Subash Chander Bose युद्ध की घोषणा कर रहे हैं। क्योंकि इंग्लैंड के साथ अमेरिका था, इसलिए घोषणा तो करनी थी, बराबरी करनी थी। आजाद हिंद फौज की इस घोषणा से विश्व युद्ध का तो परिदृश्य ही बदल गया। अंग्रेज साम्राज्य की चूलें हिलने लगी। भारतीय वीरों के शौर्य प्रदर्शन का जापानी सैनिक भी लोहा मान गए। इधर वे वीर सैनिक भारतीय सीना, सीमा पर खून की होली खेल रहे थे और उधर अंग्रेजी सरकार, अंग्रेजी सत्ता घबरा रही थी। इंग्लैंड की वायुसेना भी, हवाई सेना भी शून्य की ओर बढ़ रही थी, बहुत मार खा चुकी थी। भारत को अपने हाथ से खिसकता देख, सरकता देख इंग्लैंड ने अमेरिका से गुहार की, किसी तरह हमें बचाओ। अमेरिका ने अपने अंतिम शस्त्र अणुबम का प्रथम बार प्रयोग करके 6 और 9 अगस्त को जापान के दो बड़े महानगरों हीरा, हिरोशिमा और नागासाकी को ध्वस्त कर दिया। भयंकर तबाही के बाद 15 अगस्त 1945 को जापान ने हथियार डाल दिए, सारा खेल खत्म हो गया।
अब समस्या ये थी कि नेताजी की सुरक्षा कैसे की जाए। Mountbatten South East Asia की अलायंस फोर्सेस का कमांडर इन चीफ था। उसे आदेश था ऊपर से कि नेताजी को ज़िंदा या मृत किसी भी हालत में गिरफ़्तार करके हमारे सामने पेश किया जाए। कितना टेरर था सुभाष का। लेकिन नेताजी 17 अगस्त 1945 को सेगाम हवाई अड्डे पर पहुँचे। वहाँ पर अब कहाँ जाना है? कहा जाता है कि सेगांव से टोक्यो जाते हुए उनका जहाज़ फॉर्मोसा की राजधानी ताइपे हवाई अड्डे पर ही दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिससे सुभाष का निधन हो गया। कुछ लोगों का विश्वास है कि अंग्रेज़ों के चंगुल से बचने के लिए ही नेताजी ने ये कहानी तैयार की थी। कुछ भी हो, ब्रिटिश शासन के पतन का पहला पन्ना लिखने वाले अमर सेनानी Netaji Subhash Chandra Bose ही थे। प्रत्येक भारतीय के दिल में आज भी वो विराजमान है। आज़ादी के बाद इन काले अंग्रेज़ों ने, दुष्टों ने उनके साथ क्या किया, पहले क्या किया, ये मैं इसके चौथे एपिसोड के अंदर इसको विस्तार से आपके सामने लाऊँगा। लेकिन सुभाष की अमर वाणी जरा याद करिए। मैं, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। दिल्ली चलो। और जय हिंद भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में, इतिहास के पृष्ठों को सदैव गौरवान्वित करता है। किसी ने सच ही कहा है, सुभाष तेरा नाम ही तो इनकलाब है। सुभाष तेरा नाम ही तो इनकलाब है। जय हिंद की पुकार से तू ही जिंदाबाद है, तू ही जिंदाबाद है।
Netaji Subhash Chandra Bose की ये संक्षिप्त कथा, कहानी, जीवन, उनका कृत, उनका ये बहुयामी क्रिस्मेटिक करिश्माई व्यक्तित्व सारे विश्व को चौंका देने वाला, सम्मोहित करने वाला। तब तक मैं इसको अधूरा मानूँगा। अब इस यात्रा को आप तक पहुँचाने में मुझे लगेगा कि कहीं तो मेरे से चूक हुई। जीवन यात्रा मैंने संक्षेप में आपके सामने लाई है, परंतु वो आजाद हिंद सेना जिसने आखिरी लड़ाई लड़के आखिरी कील ब्रिटिश सरकार के कफन में डाल दी, उसको नेतृत्व देने वाले Netaji Subhash Chandra Bose का विश्वव्यापी वो योजना और वो कठिन मार्ग और कहां कहां कैसे कैसे किन किन फौजों के साथ कहां कहां मुकाबला हुआ, प्रतिकार हुआ, मौसम ने क्या किया, प्रकृति ने क्या किया, विपरीत परिस्थितियों में क्या क्या हुआ, और आखिर में जिस तरीके से कहा जाता है कि वो इस तरीके से एयर क्रैश में गए, इन सब बातों के ऊपर अब कल तो मैं दो तीन चार दिन के प्रवास पर हूँ। ये चौथा एपिसोड पार्ट फोर इसका आज पार्ट थ्री दे रहा हूँ, पर वो पार्ट फोर में आप जिस दिन भी आऊँगा कैमरे में इस चैनल में, इस पार्ट फोर से ही शुरू करूँगा, क्योंकि पार्ट फोर के बिना सुभाष के लिए सारे विश्व के लोगों ने क्या बोला, भारत के लोगों ने क्या बोला, उस समय के साहित्यकारों ने क्या बोला, पत्रकारों ने क्या बोला, परिस्थितियों ने क्या बोला, ऐसा करिश्माई व्यक्तित्व, सारी दुनिया का सहयोग लेने वाला, सारी जिनको डराना था उनको डराने वाला, जिनसे सहयोग लेना था वो लेने वाला। और बचपन से कॉलेज की यात्रा, कॉलेज के बाद आईसीएस लंदन की यात्रा, उसके बाद भारत में हर महीने हर दो महीने के बाद जेल में जाना आना, ये सब चलता रहा। और आखिर में जो नंबर पार्ट फोर पे जो मैं आपके सामने लाऊंगा, वो ज़रूर मुझे लगता है कि सुभाष के बारे में, Netaji Subash Chander Bose के बारे में वो जानना बहुत ज़रूरी है। आ, इनको अनसंग नहीं कहेंगे। मेरे इस चैनल के ऊपर मैं दे रहा हूँ अनसंग हीरोज़ को। ये अनसंग तो नहीं है, लेकिन इनके बारे में भी बहुत कुछ है जो सरकार ने आपके सामने नहीं लाया।
मैंने कुछ इसमें भी लाया है और चौथे एपिसोड के अंदर मेरा प्रयास रहेगा और वो बातें आपको कभी नहीं भूलेंगी। मैं तथ्यों और आंकड़ों के साथ पेश करूंगा भाई। और इन काले अंग्रेजों ने, दुष्टों ने, भारत की सरकार चलाने वाले जिन लोगों के हाथ में जो काम आया, उन्होंने क्या क्या पाप किए और Netaji Subash Chander Bose जैसे व्यक्तित्व को कैसे उन्होंने धूमिल करने का प्रयास किया, क्योंकि उनका अपना व्यक्तित्व सुभाष के मुकाबले में कुछ नहीं था। चलिए आ, मेरा अगर ये प्रयास आपको अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और इसको शेयर करिए। नमस्कार, जय भारत, धन्यवाद।